ओम शांति। आज 31 मार्च 2024 है। आज के Slogan द्वारा हम जानेंगे विदेही स्थिति से हमें क्या प्राप्ति होती है और हर परिस्थिति में हमें अपने अचल अडोल बनाने का अभ्यास जो है वो विदेही स्थिति द्वारा कैसे आती है। आइए सुनते हैं आज का Slogan. परिस्थितियों की हलचल के प्रभाव से बचना है तो विदेही स्थिति में रहने का अभ्यास करो। विदेही स्थिति ये हमारी अंतिम पेपर की स्थिति है। बाबा सदैव कहते हैं कि लास्ट के समय पर जब हर तरफ परिस्थितियाँ हो, हलचल वाली हो, शोर शराबा हो, तब ये विदेही स्थिति हमने बहुकाल से अभ्यास करके रखा हुआ है। हमने विदेही स्थिति को स्टॉक में जमा करके रखा है, तो हम पास विद ऑनर्स बनेंगे। ये स्थिति न केवल अंतिम पेपर में पास विद ऑनर्स बनाते हैं, लेकिन अंतिम पेपर की ओर जो जा रहे सफ़र है, जो जर्नी है, उसमें भी हमें अचल अडोल स्थिति बनाती है। ये बहुत विशेष प्राप्ति है इस ब्राह्मण जीवन में, क्योंकि जितना जितना हम विदेही अर्थात देह से न्यारे, देह रहित होने का अभ्यास करते हैं, देह के भान और देह के अभिमान से न्यारे होने का, उपराम रहने का अभ्यास करते हैं, इसका अर्थ है कि हम अपने इस शरीर रूपी प्रकृति से न्यारे जाते हैं। और शरीर रूपी प्रकृति की भी अनेक परीक्षाएं हैं जो हम एक एक करके पार करते जाते हैं इस विदेहीपन के अभ्यास से। शरीर के हलचल, बीमारी, कार्मिक अकाउंट्स बहुत सारे अलग-अलग रूपों में, सूक्ष्म और स्थूल रूपों में आते हैं। तो अगर उस विदेही स्थिति में हम स्थित होते हैं, उसका अभ्यासी है, तो उस शरीर के प्रकृति के हलचल से भी हम परे जाते हैं। और जब हम शरीर के प्रकृति के हलचल से परे होने के अभ्यासी बन जाते हैं, तो बाह्य परिस्थितियाँ जो पांच तत्व रूपी प्रकृति से क्रिएट होते हैं, चाहे तूफान हो, चाहे आंधी हो, चाहे बारिश हो, चाहे सूखे हो, कुछ भी हो, चाहे लोगों के कार्मिक अकाउंट जो बाहरी परिस्थिति जो आती है, क्रिएट करती जो हलचल है, उसमें भी हम अचल अडोल रह पाते हैं।
हमने हमारे समक्ष ब्रह्मा बाबा मम्मा को देखा, बड़े दादियों को देखा, उन्होंने अपनी इस विदेहीपन के अभ्यास से, अब विदेहीपन की उस स्थिति से हर परिस्थिति में, हलचल वाली परिस्थिति में अचल अडोल रह करके हमारे समक्ष सैंपल बने, हमारे समक्ष एग्जाम्पल बने। तो ये स्थिति सबसे श्रेष्ठ स्थिति है, सबसे ऊंची स्थिति है, जो प्रैक्टिकल में रह करके हमें प्रैक्टिकल रूप से रह करके दिखाना है। तो इसका अभ्यास अति आवश्यकता है, जिसके लिए बाबा कहते चलते फिरते एक सेकंड भी मिले तो एक सेकंड में अपने आप को इस शरीर से न्यारे होने का अभ्यास करें। अगर शरीर में कोई भी बीमारी, कहीं अंग में दर्द भी हो तो वो दर्द हमें खींचता है, लेकिन खींचते हुए भी हमें उस दर्द से अपने आप को न्यारे रहने का, ऊपर उठाने का अभ्यास करना है। मैं ये दर्द नहीं हूँ, मैं ये शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, इस शरीर से अलग हूँ। तो ये बार बार अभ्यास करें तो किसी भी प्रकार के प्रकृति द्वारा जो हलचल क्रिएट होता है, चाहे आंतरिक रूप से चाहे बाह्य रूप से, उसमें हम सदा अचल अडोल रह सकते हैं। ओम शांति।